Hello cinephiles, welcome to the thirty fifth episode of the Invincible comic series, जहां हम कवर करेंगे इशू 39 को। तो वीडियो का एंड तक जरूर देखना, साथ ही चैनल को अभी तक subscribe ना किया हो तो इसे subscribe करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबा देना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इशू स्टार्ट होता है लास्ट इशू के कंटिन्यूएशन में ही, जहां शेप शिफ्टर सेसिल और डोनाल्ड की बात सुनकर कहता है, I am sorry guys, मैं तुम लोगों के साथ ऑनेस्ट नहीं था। तो शेप शिफ्टर ने सबको अभी तक ये बता रखा होता है कि उस पर नासा ने एक अनऑथराइज्ड एक्सपेरिमेंट किया था जिससे उसे ये पावर्स मिली थी। पर अब शेप शिफ्टर सबको अपना सच बताता है कि उसके साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ था और उसकी पावर्स का रीज़न है उसका मार्शियन होना। ये बात सुनकर सब हैरान रह जाते हैं और शेप शिफ्टर आगे कहता है कि इस झूठ के लिए वो सभी से माफ़ी मांगना चाहता है और अगर वो लोग चाहें तो उसे टीम से भी निकाल सकते हैं। जिस पर सेसिल कहता है, उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, फिलहाल तुम ये बताओ कि तुम उस शिप के बारे में कितना जानते हो, कुछ भी जानते हो तो हमें बता दो। जिस पर शेप शिफ्टर कहता है, एक्चुअली सर मैं इसके बारे में सब कुछ जानता हूँ। तो वो बताता है कि सिक्विड्स की ये कहानी Mars में हर बच्चे को बताई जाती थी। तो इस कहानी के अकॉर्डिंग सिक्विड्स कई सेंचुरीज़ पहले एक ख़राब हुई शिप में आए थे, जहाँ उन्होंने किसी दूसरे स्पीसीज़ को कंट्रोल कर रखा था और उन्हीं स्पीसीज़ के थ्रू सिक्विड्स ने मार्शियंस के खिलाफ जंग छेड़ दी थी। और ये लड़ाई तब खत्म हुई जब सिक्विड्स के होस्ट बुढ़े होकर मर गए और सिक्विड्स के पास कोई होस्ट नहीं बचे। और तब मार्शियंस को भी ये समझ आया कि जिन स्पीसीज़ से वो अभी तक लड़ रहे थे वो बस सिक्विड्स के होस्ट थे, असली लड़ाई तो सिक्विड्स ही करवा रहे थे। उन होस्ट के मरने के बाद सिक्विड्स ने मार्शियंस पर ही काबू करने की कोशिश करी, पर मार्शियंस की शेप शिफ्टिंग एबिलिटी की वजह से सिक्विड्स ऐसा नहीं कर पाए और मार्शियंस ने उन्हें अपना गुलाम बना लिया। और गुलाम बनाने के बाद उन पर एक्सपेरिमेंट्स और research करके उनको और स्ट्रॉन्ग बनाया गया ताकि वो और बेहतर गुलाम बन सके और डेली वर्क में मार्शियंस के काम आए। लेकिन शेप शिफ्टर आगे कहता है कि ये स्टोरी उन्हें हमेशा से बताई गई थी, पर सभी मार्शियंस को इस बात पर यकीन नहीं था और कुछ मार्शियंस को ये लगता था कि सिक्विड्स के साथ हुई उनकी लड़ाई की कहानी एक झूठ थी और इस कहानी का मेन रीज़न बस सिक्विड्स को एक स्लेव रेस बनाकर रखने का एक बहाना और जस्टिफिकेशन था। तो इस दूसरी कहानी पर बिलीव करने वाले मार्शियंस ने सिक्विड्स को आज़ाद करने के लिए एक अंडरग्राउंड मूवमेंट स्टार्ट करी, जिसका पार्ट शेप शिफ्टर भी रहा था। तो इन्हें आज़ाद कराने के लिए एक सॉलिड एलियन की ज़रूरत थी, लेकिन जब भी कोई ऐसा एलियन वहाँ पर आता था तो उसे दूसरे मार्शियंस मार दिया करते थे। पर फिर फाइनली नासा का वो Mars मिशन हुआ जिसमें शेप शिफ्टर ने रस लिविंगस्टन की जगह लेकर असली रस को सिक्विड्स का होस्ट बनने के लिए छोड़ दिया। और ये बात सुनकर तो सेसिल का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुँच जाता है और वो चिल्लाते हुए कहता है, तुमने एक अमेरिकन सिटीज़न को Mars पर पैरासाइट्स के अटैक के लिए छोड़ दिया, एक पैरासाइट, तुमने इस पूरे प्लेनेट को मुश्किल में डाल दिया है, मैं तुम्हें मैं तुम्हें बाद में देखता हूँ। और ऐसा कहकर सेसिल कुछ इंपॉर्टेंट लोगों से कॉल करने के लिए वहाँ से गुस्से में ही चला जाता है। और हम चलते हैं अफ्रीका में Mark और ईव के पास, जहाँ वो लास्ट इशू के कंटिन्यूएशन में ही अपनी किस में लगे होते हैं। किस पूरी होने के बाद वो एक दूसरे से सॉरी कहने लग जाते हैं, क्योंकि उन दोनों को ही लगता है कि ये किस उन्होंने ही स्टार्ट करी थी और दूसरा ये किस नहीं करना चाह रहा था। पर सच्चाई ये होती है कि उन दोनों ने ही अपनी तरफ से इस चीज़ के लिए इनिशिएट किया होता है। खैर, अभी वो इस ऑकवर्ड मोमेंट को झेलने का रास्ता सोच ही रहे होते हैं कि तभी सेसिल Mark को कहता है, Mark पे अटेंशन। Mark उससे पूछता है कि क्या हुआ और सेसिल उसे जल्द से जल्द दुनिया को बचाने के लिए गार्जियंस के हेडक्वार्टर्स में आने को कहता है। Mark पूछता है कि क्या इसके लिए उसे Mark के अलावा भी किसी की ज़रूरत पड़ेगी, जिस पर सेसिल हाँ कहता है। तो Mark ईव को भी अपने साथ लेकर आने लग जाता है।
अब क्योंकि ईव मार्क की जितनी स्पीड में नहीं आ पाएगी तो इस वजह से मार्क ईव को उसका हाथ पकड़ने को कहता है। और यहाँ हम देख सकते हैं कि मार्क का हाथ पकड़ते हुए ईव उदास होती है, क्योंकि उसे अभी भी याद है कि मार्क की ऑलरेडी एक गर्लफ्रेंड है और मार्क अभी उसका नहीं है। मार्क और ईव के पहुंचने तक हम वापस चलते हैं गार्जियंस के हेडक्वार्टर्स में, जहां सेसिल बाकी टीम को इकट्ठा कर लेता है और बताता है कि उसने शेप शिफ्टर से उन सिक्विड्स के बारे में सारी जानकारी ले ली है। उसके अलावा जब इनविंसिबल भी Mars पर जाकर सिक्विड्स को देखकर आया था तो उस डेटा को भी सेसिल ने अपने प्लान बनाने के लिए कंसिडर किया है। तो सेसिल कहता है कि उन्हें उस वेसल को अर्थ पर आने से ही रोकना होगा, क्योंकि एक बार वो अर्थ पर आ गए तो फिर इंसानों का बचना नामुमकिन हो जाएगा। सेसिल आगे कहता है, मैंने ऑलरेडी अपनी चॉइसेस बना ली है और मेरे सारे डिसीजन ही फाइनल रहेंगे। तो क्योंकि सीक्वेट्स बॉडी पर टेक ओवर कर जाते हैं तो इस मिशन पर सिर्फ वही लोग जाएंगे जिनकी बॉडी को पियर्स करना सीक्वेट्स के लिए नामुमकिन हो। तो इस मिशन पर robot, monster girl, immortal, bullet proof और ब्लैक सैमसन ही जाएंगे। रेक्सप्लोड, डुप्लीकेट और श्रिंकिंग रे यहीं पर रहेंगे। ये सब सुनकर मॉन्स्टर गर्ल ये कंफर्म कर रही होती है कि इसका मतलब है कि उसे पूरा टाइम अपने मॉन्स्टर फॉर्म में ही रहना होगा। वहीं डुप्लीकेट इमॉर्टल से अभी दूर नहीं जाना चाहती है और श्रिंकिंग रे उसे टीम में ना डालने की वजह से नाराज़ होता है। पर इतने में ही मार्क और ईव भी वहाँ आ जाते हैं और ईव को देखकर सेसिल मार्क से पूछता है, मार्क तुम्हें लगता है कि ईव की स्किन इतनी स्ट्रांग होगी कि वो सिक्विड्स का हमला झेल ले? सिक्विड्स वही है जिनसे तुम्हारा सामना Mars पर भी हुआ था। मार्क इस बात पर मना करता है, पर ईव बताती है कि वो इससे बचने के लिए ईजिली अपने कॉस्ट्यूम को ज़्यादा डेंस और इनवनरेबल बना लेगी। और मार्क पूछता है कि भला सेसिल इस बारे में पूछ ही क्यों रहा है? तो सेसिल शॉर्ट में उसे सारी बात समझाता है और मार्क जाने से पहले अपनी मम्मी और एम्बर को ये बात कॉल पर बताने के लिए परमिशन मांगता है, जिसके कुछ ही घंटों बाद नासा के एक रॉकेट में बिठाकर उन सभी हीरोज़ को स्पेस में भेज दिया जाता है। तो हम देखते हैं कि शिप को रोबोट कंट्रोल कर रहा होता है और यहाँ अपना एक ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और हस्की वर्जन लेकर आया होता है। अमांडा उसके इस नई सूट की तारीफ करती है, जिस पर रूडी बताता है कि उसके इम्प्लांट्स प्लैनेट से इतने दूर होने पर रोबोट को कंट्रोल नहीं कर सकते थे, इसलिए एक ऐसा मॉडल है जहां रूडी खुद रोबोट के अंदर आ सकता है और इस तरह से वो इस मिशन में पार्टिसिपेट कर पा रहा है। अमांडा पूछती है, इसका मतलब है कि तुम अभी इसके अंदर ही हो? रूडी बताता है, हाँ, पर सीक्रेट्स इसकी आउटर लेयर को ब्रेक करके मेरी बॉडी तक नहीं पहुंच पाएंगे, तो मैं सेफ हूँ। फिर रूडी आगे कहता है, अमांडा मैं नहीं चाहता कि तुम मुझे हर टाइम रोबोट बुलाओ, मेरा असली नाम है रुडोल्फ कॉनर्स और तुम मुझे रूडी भी बुला सकती हो। अमांडा एक स्मर्क के साथ कहती है, रूडी? रूडी बताता है, जब से मैंने ये रोबोट बनाया और फुल टाइम इसी के थ्रू जीना डिसाइड किया, तब से मुझे नाम की कोई ज़रूरत ही नहीं थी। तो कई सालों से मुझे किसी ने मेरे असली नाम से नहीं बुलाया है, पर मैं चाहता हूँ कि अब से तुम मुझे मेरे नाम से ही बुलाओ। अमांडा फिर से एक स्मर्क के साथ कहती है, रूडी रोबोट? रूडी कहता है, नहीं, सिर्फ रूडी। जिसके बाद हम चलते हैं एम्बर के पास, जो अभी अभी मार्क की दी हुई खबर से काफ़ी नाराज़ और गुस्सा होती है कि इतने शॉर्ट नोटिस पर बिना उससे सही से बात किए मार्क इतने इंपॉर्टेंट मिशन पर कैसे जा रहा है। और इसी गुस्से में वो रोते हुए अपने फ़ोन को भी दीवार पर पटक देती है। लेकिन थोड़ी देर बाद गुस्सा शांत होने पर वो उस फ़ोन को उठाकर गैरी को कॉल करती है। पर फिलहाल के लिए हम वापस चलते हैं गार्जियंस की स्पेसशिप पर, जहाँ मार्क ईव से पूछता है कि क्या वो यहाँ आने से पहले मार्क और ईव के बीच में जो कुछ भी हुआ उसके बारे में बात करना चाहती है, जिस पर ईव कहती है कि यहाँ पर नहीं। और सीन एक बार फिर से चेंज होता है। इस बार हम चलते हैं एक नई लोकेशन व्योमिंग यूएसए में, जहाँ यूएसए की एक न्यूक्लियर मिसाइल फैसिलिटी मौजूद होती है। तो यहाँ पर दो गार्ड्स आपस में बात कर रहे होते हैं और अपने लंच की तैयारी कर रहे होते हैं कि तभी इगुआना नाम की एक सुपर विलन वहाँ चुपके से आकर दोनों गार्ड्स को मौत के घाट उतार देती है।
जिसके बाद कोमोडो ड्रैगन नाम का एक विलन वहाँ की दीवार तोड़कर अंदर आ जाता है और बाकियों के लिए भी अंदर आने का रास्ता बना देता है। और हम देखते हैं कि वहाँ से पूरी Lizard League टीम अंदर आ जाती है, जिन्हें हमने लास्ट इशू में भी देखा था। तो जैसे लास्ट इशू में किंग लिजर्ड ने कहा था कि वो जल्द ही अपने नए मिशन पर जाएंगे, तो ऐसा लगता है कि जेल से वापस अपने अड्डे पर जाने तक ही किंग लिजर्ड अपना एक प्लान बना चुका था और बिना किसी देरी के उन्होंने उस प्लान पर काम करना भी स्टार्ट कर दिया है। तो किंग लिजर्ड अपनी आर्मी से वहाँ मौजूद हर इंसान को जान से मार देने के लिए कहता है। उसके आगे अपना प्लान बताते हुए किंग कहता है, ये एक रिमोट आउटपोस्ट है, यहाँ सिक्योरिटी ज़रूर टाइट है, पर इनके पास इतने लोग नहीं है कि हमारी फोर्स का सामना कर पाएँ। जब तक ये रीइंफोर्समेंट्स भेजेंगे तब तक हम इस जगह पर कब्जा कर चुके होंगे। अब वो कुछ नहीं कर सकते हैं। कुछ ही मिनट्स में हम इस फैसिलिटी में कंप्लीट कंट्रोल कर लेंगे। कुछ ही मिनट्स में Lizard League न्यूक्लियर हो जाएगी। तो ये सब देखकर हम कह ही सकते हैं कि इस बार Lizard League पूरी तैयारी के साथ आई होती है। खैर, सीन फिलहाल चेंज होता है और हम चलते हैं वापस स्पेसशिप पर, जहां रूडी अमांडा को बताता है कि उसकी कैलकुलेशन के हिसाब से उन्हें सिक्विड्स तक पहुंचने में अभी छः घंटे के आसपास लगेंगे। वहीं इमॉर्टल शेप्स से मार्शियंस और सिक्विड्स की पावर्स और एबिलिटीज़ के बारे में पूछता है ताकि उस हिसाब से वो लोग भी प्रिपेयर रहें। शेप्स में जवाब देता है, आ, मैं श्योर नहीं हूँ, माइंड कंट्रोल और एक दूसरे से साइकिक लिंक होने के अलावा मैं भी उनके बारे में कुछ नहीं जानता। हाँ, वो अपने साइज़ के हिसाब से काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, मेरे लोग उनसे हर तरह का हार्ड लेबर करवाते थे। अगर वो एक वॉरशिप में है जैसा तुम लोग डिटेक्ट कर पा रहे हो तो कुछ ना कुछ मार्शियंस तो उनके लिए ज़रूर काम कर रहे होंगे। सिक्विड्स खुद से उसे कंट्रोल नहीं कर सकते, इसका मतलब उनके पास कुछ ना कुछ फिजिकल एबिलिटीज़ तो ज़रूर होंगी जिसके वजह से मार्शियन सोल्जर्स भी उनके लिए काम कर रहे हैं। वो ऐसे ही सिक्विड्स के सामने सरेंडर नहीं करेंगे। वो वॉरशिप हर टाइप के वेपन से भरी हुई है और एक बार हम उनके सेंसर रेंज में आ जाएंगे तो उन्हें हमारे बारे में पता चल जाएगा। तो ये सब उतना आसान नहीं होने वाला है। तो अभी ये परेशानी तो चली रही होती है कि हम वापस चलते हैं गार्जियंस के हेडक्वार्टर्स में दूसरी परेशानी से लड़ने के लिए। तो सेसिल वहाँ आकर बचे हुए गार्जियंस जो कि हैं रेक्सप्लोड, डुप्लीकेट और श्रिंकिंग रे, इन्हें Lizard League के कारनामों के बारे में बताते हुए कहता है, Lizard League ने व्योमिंग में एक मिसाइल फैसिलिटी को अपने कब्जे में ले लिया है और उनकी उंगलियां न्यूक्लियर मिसाइल बटन पर हैं। हमें ये तो नहीं पता है कि उनका टारगेट कौन है, पर इस प्लैनेट पर मौजूद हर मेजर सिटी अभी भी रिस्क में है। और सबसे टेंशन वाली बात यह है कि उन सभी मिसाइल्स पर यूएसए लिखा है, जिसका मतलब है कि अगर उन्होंने एक सही जगह पर न्यूक्लियर मिसाइल को मार दिया तो उससे वर्ल्ड वॉर थ्री ट्रिगर हो जाएगी, जिसका मतलब ये है कि अगर तुम्हारे दोस्त सिक्विड्स को हरा भी देते हैं तो भी शायद उनके पास लौटने के लिए अपना पुराना प्लेनेट बचेगा ही नहीं। तो सेसिल के थ्रू यहाँ हमें मामले की सीरियसनेस पता चलती है और ये भी पता चलता है कि इस टाइम पर अर्थ डबल खतरे में पड़ी होती है। खैर, फिलहाल हम वापस चलते हैं स्पेस में, जहाँ पर फाइनली हमारे हीरोज़ की स्पेसशिप मार्शियन वॉरशिप के पास पहुंच चुकी होती है और ये देखकर मार्क जोश में आकर कहता है फायर फेजर्स, जिस पर रूडी उसका मजाक बनाकर कहता है मैं तुम्हारे इस फेजर कमांड को बस इग्नोर करूंगा। और बुलेट प्रूफ पूछता है कि उनकी स्पेसशिप में कौन कौन सी फायर पावर्स हैं, जिस पर रूडी बताता है कि वो बस एक ट्रांसपोर्टेशन शटल है और उसमें किसी भी तरह की वेपन्स नहीं है। और इतने में ही अमांडा कुछ देखकर कहती है पर लगता है उनके पास ज़रूर फायर पावर है। और हम देखते हैं कि उनकी स्पेसशिप की तरह कई मिसाइल्स आ रहे होते हैं, जिसे देखकर ईव सभी को जल्दी से उसके पास आने को कहती है और ईव एक इंस्टेंट में उन सभी को कवर करने वाली एक फोर्स फील्ड तैयार कर देती है। और इतने में ही वो मिसाइल्स भी उनके स्पेसशिप को तबाह कर देती है, पर ईव के वजह से वो सभी उस फोर्स फील्ड के अंदर अभी भी सही सलामत होते हैं। लेकिन हाँ, अब वो बिना स्पेसशिप के ही स्पेस में फंस चुके होते हैं, जिस पर मार्क मेटाफोरिकली उनसे कहता है वाह क्या स्टार्ट हुआ है, Really just great. और मार्क के ऐसा कहने के साथ ही इशू 39 यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक करना और वीडियो या चैनल से रिलेटेड कुछ कहना चाहो तो कमेंट्स में ज़रूर लिखना। उसके अलावा वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करना। तो आज के लिए बस इतना ही। So thank you for watching Cinephiles, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।